हमने CSS में ट्रांजिशंस को देखा, क्या कमाल की चीज थी। स्मूथ ट्रांजिशंस बनाकर हमारी वेबसाइट काफी बढ़िया लग रही थी। एनिमेशंस भी काफी सिमिलर होते हैं, बस ट्रांजिशन एनिमेशन में डिफरेंस ये होता है कि एनिमेशन की सहायता से आप लोग एक से ज्यादा प्रॉपर्टीज को चेंज कर सकते हो। ट्रांजिशन में भी आप लोग एक से ज्यादा प्रॉपर्टी चेंज कर सकते हो, लेकिन एनिमेशन में आप लोग डिफाइन कर सकते हो कौन सी प्रॉपर्टी कहां से कहां तक जाएगी, कितने टाइम में जाएगी, कौन कौन से की फ्रेम्स होंगे, की फ्रेम्स क्या होता है। इस वीडियो में सारी चीजें आप लोगों को बताने वाला हूँ। बस आप लोग इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच ओपी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में इन सब चीजों को समझने। Let's roll the intro. So guys, मैं आ चुका हूँ यहाँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में और वीडियो 46 नाम से मैंने ये फोल्डर तो बना लिया और इसको VS code में तो खोल लिया है और यहाँ पर एक index.html नाम से एक फाइल भी बना ली है। अब यार मेरे हाथों से स्लो कंप्यूटर चल रहा है, मेरे हाथ तेज चल रहा है, कंप्यूटर हैंग कर रहा है। कोई बात नहीं, आज हम देखने वाले हैं CSS Animations को। और CSS Animations को देखने के लिए मैं दोबारा से एक कंटेनर बनाऊंगा और एक बॉक्स बनाऊंगा। बहुत सारे लोग पूछते हैं यार ट्रांजिशन बताए तो थे आपने हैरी भाई, एनिमेशन की क्या ज़रूरत है? ज़रूरत है, कभी-कभी कुछ कॉम्प्लेक्स चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जो कि हम लोगों को CSS Animations के थ्रू करनी पड़ती हैं। दिखाता हूँ आप लोगों को किस बारे में बात हो रही है यहाँ पर। सबसे पहले तो आप लोग इसको एक्सेस कर लेना, Source Code भी मैंने डाल दिया है पिछले वीडियोज़ का जितने भी थे, तो Source Code भी आप लोग एक्सेस कर लेना। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ BOX और यहाँ पर कुछ स्टाइल्स डालने के लिए यहाँ पर स्टाइल लिख देता हूँ। और मैं हर वीडियो में बार-बार इसलिए बताता हूँ कि यार मैंने यहाँ स्टाइल टैग बनाया, ये बनाया, ताकि मैं यार, अ, पूरा ट्रांसपेरेंसी रखना चाहता हूँ। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इस कोर्स को देख रहे होंगे, कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इस कोर्स में सिर्फ इस स्पेसिफिक वीडियो को CSS animation सीखने के लिए देख रहे होंगे, तो मुझे दोनों का ध्यान रखना पड़ता है। I hope that makes sense. अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ पर कुछ नहीं हुआ, ये बॉक्स आ गया। अब मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करूंगा चीज़ों को और यहाँ पर कुछ स्टाइल जल्दी से ऐड कर दूंगा, जैसे मैंने यहाँ पर कर दिया eighty V H, thirty V W और ये अभी कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। ये बॉक्स है और ये इसका पेरेंट बॉक्स है, ठीक है। पेरेंट बॉक्स की जो बैकग्राउंड है उसको थोड़ा चेंज करूंगा। हाँ, अब काफी बेटर लग रहा है। अब आप लोग यहाँ पर देखो कि मैंने विड्थ हाइट दी दी है बॉक्स को, उसके कंटेनर को भी दे दी है और मैं कुछ एनिमेशंस बनाना चाहता हूँ। CSS में एनिमेशंस बनाने के लिए आप लोग डायरेक्टली की फ्रेम्स का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर आपने लिखा की फ्रेम्स, इसके बाद आप एनिमेशन का नाम डाल सकते हैं। मैं इसका नाम कुछ भी लिख सकता हूँ, मैं इसका नाम लिख सकता हूँ हैरी का एनिमेशन, भाई हैरी का एनिमेशन, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा और रीडेबल बनाने के लिए के को मतलब, मतलब कुछ भी लिख सकता हूँ नाम यार, एक वेरिएबल की तरह समझ लो, ठीक है। कोई भी नाम दे दो इसको, हैरी का एनिमेशन मैंने लिख दिया यहाँ पर। मैं कह सकता हूँ कि ये फ्रॉम यहाँ से लेकर टू यहाँ पर जाए और कौन-कौन सी प्रॉपर्टी को कहाँ से कहाँ तक चेंज करना है। मैं कहूँगा यार जो ट्रांसफॉर्म है ना, ट्रांसफॉर्म को ट्रांसलेट एक्स, मान लो मैं कहूँगा टेन कर दिया मैंने, टेन पिक्सल्स कर दिया, यहाँ से स्टार्ट हुई एनिमेशन। या मैं फ्रॉम को खाली छोड़ते हुए कह सकता हूँ कि भाई इसको हज़ार पिक्सल में ट्रांसलेट करना है, ठीक है। तो आप देखो जैसे ही एनिमेशन मैं बॉक्स पे अप्लाई करूंगा, किस तरह से अप्लाई करूंगा बॉक्स पे एनिमेशन। अब देखो यहाँ पर पहले आप डालोगे नेम, फिर ड्यूरेशन, फिर Timing Function, फिर डिले, फिर आइट्रेशन काउंट, फिर डायरेक्शन, फिर फिल मोड। वी एस कोड आपकी इतनी मदद कर रहा है, बता रहा है कहाँ पर क्या आएगा, ठीक है। इनको आप फिल कर सकते हो, लेकिन अभी के लिए आप वी एस कोड ने जो आप लोगों को बोला उसको छोड़ो। मैं यहाँ पर सिंपली हैरी का एनिमेशन यहाँ पर लिखूंगा, ठीक है। मैंने लिखा हैरी का एनिमेशन। अब यहाँ पर आप लोग देखोगे ये एनिमेशन लगा नहीं, आप देखो ये एनिमेशन बिल्कुल भी नहीं लगा। अब मैं क्या करूंगा कि एक Animation Duration नाम की प्रॉपर्टी होती है, बहुत सारी प्रॉपर्टीज है यार एनिमेशन को लेके। अब आप कहोगे यार हमारे पास ट्रांजिशन था तो एनिमेशन की क्या ज़रूरत है। एनिमेशन चीज़ों को एक अलग ही लेवल पर लेकर जाता है। आप लोग यहाँ पर देखो duration, timing function, name, delay, fill mode, पता नहीं कौन कौन सी प्रॉपर्टीज यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेंगी एनिमेशन के पर्टेनिंग। और यहाँ पर ये सारी प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो काम आती है। मैं यहाँ पर Animation Duration को करूँगा थ्री सेकेंड्स। मैं कहूँगा भाई मुझे तीन सेकेंड के लिए एनिमेशन चाहिए। तो मैं जैसे ही इसको रीलोड करूँगा तो देखो हंड्रेड पिक्सल ट्रांसलेट कर रहा है और उसके बाद वापस आ जा रहा है। क्या मैं इसको रिपीट कर सकता हूँ? हाँ मैं कर सकता हूँ इसको रिपीट Animation रिपीट प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके। बट एक बात यहाँ पर आप लोग को बताना चाहूँगा कि मैंने भी कोई चीज़ रटी नहीं है, मैं भी कोई ऐसा नहीं है सब कुछ आता है मुझे, मैं भी रेफर करता हूँ इस तरह की डॉक्यूमेंटेशंस को। ये प्रॉपर्टीज़ आज से पाँच दिन बाद भी याद नहीं रहने वाली हैं आप में से नाइन्टी नाइन परसेंट लोगों को। देखो वन परसेंट का एक्सेप्शन रहता है, कुछ लोग याद कर लेते हैं, उनकी आदत होती है याद करना, लेकिन आ, मैं आपको रियलिटी बता रहा हूं कि आप लोगों को ये चीज़ याद नहीं रहेगी और आप लोगों को यहाँ पर आके रेफर करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं से आपको रेफर करना ही पड़ेगा, डॉक्यूमेंटेशन को देखना ही पड़ेगा। और सबसे बढ़िया तरीका डॉक्यूमेंटेशन को देखने का ये है कि एनिमेशन से पर्टेनिंग कुछ भी करके यहाँ होवर करके एम डी एन रेफरेंस पर क्लिक कर दो, सीधे इस पेज पर पहुंचोगे। और एक एक करके सारी प्रॉपर्टीज़ को देखो। Animation Duration कि भाई कितनी देर तक चलेगा एनिमेशन, फिर होता है आपका एनिमेशन रिपीट करना है कि नहीं करना है, और एनिमेशन रिपीट करना है या नहीं करना है उसके लिए आप लोग क्या यूज़ करते हो, एनिमेशन आइट्रेशन काउंट कि भाई कितनी बार चलना चाहिए एनिमेशन, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो कि, uh, select a count to start, मान लो एनिमेशन फिनिश हो गया, ये एक बार चला, देखो ये एक बार एनिमेशन चलेगा, फिर दूसरी बार चलेगा और तीसरी बार फिर नहीं चलेगा क्योंकि काउंट टू है। तो हम भी यार आइट्रेशन काउंट प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करते हैं, हम कहेंगे animation iteration count, animation iteration count three, ठीक है। मैं कहूँगा भाई तीन बार मेरा एनिमेशन चले। तो मैं जैसे इसको रीलोड करूँगा, आप देखो एक, फिर इसके बाद दो, फिर इसके बाद तीन, मतलब भाई तीन बार मेरे एनिमेशन को चला दो और तीन बार मेरा एनिमेशन चल गया, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। एक बात आप लोगों को बताना चाहूँगा, आप एनिमेशन आइट्रेशन काउंट को इनफाइनाइट कर दो तो ये चलता रहेगा। मान लो मैं चाहता हूँ कि भाई मेरा एनिमेशन एक सेकंड में खत्म हो जाए, तो आप देखो जैसे ही मैं इसको ऐसे करूँगा ये चलता रहेगा, ऐसे ऐसे ही चलता रहेगा, ये चलता रहेगा, चलता रहेगा। अब यहाँ पर मैं इसका Timing Function चेंज कर सकता हूँ और मैं कह सकता हूँ कि जो Animation Timing Function है उसको कर दो। हमने ऑलरेडी Timing Function की बात ट्रांजिशन में करी थी, लेकिन मैं आप लोगों को बताता हूँ। एक होता है हमारे पास ईज इन, एक होता है हमारे पास ईज आउट, एक होता है हमारे पास ईज और एक होता है ईज इन आउट। मान लो मैं ईज आउट करता हूँ तो ईज आउट करने से कुछ इस तरह से चलेगा एनिमेशन, जैसे कि आपको दिख रहा है, ठीक है।
मैं इस फंक्शन को यहाँ क्लिक करके चेंज कर सकता हूँ, नीचे दिख रहा है आपको ये, यहाँ क्लिक करके इसको चेंज कर सकता हूँ और अपना फंक्शन बना सकता हूँ। तो देखो मान लो मैं थोड़ा एक एग्रेसिव फंक्शन बनाना चाहता हूँ जो कि चले तो बहुत तेज़ और एंडिंग के टाइम पर स्लो डाउन हो जाए, ठीक है। जैसे कि आप कैरम की जो कैरम खेला है आपने तो आपको पता होगा, आपसे स्ट्राइकर से हिट करते हो किसी भी गोट को तो कैसे जाती है वो। तो आप देखो अगर मैं ऐसे बना दूँ इसको तो देखना आप लोग कि कैसे कैसा हो जाएगा फंक्शन। ये देखो ऐसा हो गया ये फंक्शन, ठीक है, कि जैसे किसी ने एक फ्लोर पे किसी ने कुछ धकेल दिया, इस टाइप से हो गया। और ये फंक्शन एक बार आपका बन गया ना तो आप ये क्यूबियर बेजियर को कॉपी कर सकते हो कुछ इस तरह से। और इसको कॉपी करने के बाद आप इस क्यूबिक बेजियर को यहाँ पर Animation Timing Function में रिप्लेस कर सकते हो। उप्स, मैं सबसे पहले इसको मिटाऊंगा और फिर रिप्लेस करूंगा, ठीक है। I hope कि क्लियर हो गया आपको कि किस तरह से Animation Timing Function को आपको यूज़ करना है। देखो अपना बनाया मैंने Animation Timing Function. फिर इसके बाद ऑलरेडी मैंने आपको एनिमेशन आइट्रेशन काउंट के बारे में बता दिया। Animation Delay का मतलब ये कितनी देर बाद एनिमेशन स्टार्ट हो। अब अगर मान लो मैं Animation Delay को कर दूँ मान लो वन सेकेंड, तो आप पेज को जैसे ही रीलोड करोगे तो ये एक सेकेंड के बाद चलेगा, ठीक है। आप देखो एक सेकेंड के बाद स्टार्ट हुआ और फिर रिपीट होता रहेगा, ठीक है। तो कितनी देर के बाद चलना चाहिए एनिमेशन, ये Animation Delay बताता है। ग्यारह सेकंड अगर मैं कर दूंगा ना तो ग्यारह सेकंड के बाद स्टार्ट होगा। कुल मिला के बात ये है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ हमारे पास होती हैं एनिमेशन से रिलेटेड। अब ट्रांजिशन की क्या ज़रूरत है, अगर एनिमेशन और ट्रांजिशन में से क्या यूज़ करना है, बहुत सारे लोग पूछते हैं। तो मैं बोलूँगा कि यार देखो देखो चल गया ये दस ग्यारह सेकंड के बाद। एनिमेशन और ट्रांजिशन सिंपल प्रॉपर्टी के लिए आप ट्रांजिशन यूज़ करो, और अगर आपको कॉम्प्लेक्स एनिमेशंस बनाने हैं जो कि रिपीट हो रहे हैं अलग अलग एलिमेंट्स में आपको लगाने हैं, तो आप ये हैरी का एनिमेशन नाम से एक एनिमेशन बना सकते हो और उसको मल्टीपल जगह पर यूज़ कर सकते हो। तो अपना अपना यूज़ केस है, ऐसा कुछ नहीं है कि एक फास्ट है दूसरा स्लो है, या फिर इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आप एनिमेशन यूज़ करो या ट्रांजिशन यूज़ करो, जहाँ पर आपका यूज़ केस लग रहा है जिससे आपका कोड ज़्यादा मेंटेनेबल हो रहा है और जो करने से आपको आसानी हो रही है, आप वो इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि आपका सिंपल ट्रांजिशन से काम हो रहा है तो वो यूज़ करो। अगर आपको लगता है ये सारी प्रॉपर्टीज़ आप यूज़ करोगे या इनमें से कोई भी एक प्रॉपर्टी यूज़ करोगे, जैसे कि डिले हो गया, आइट्रेशन काउंट हो गया, तो आप लोग एनिमेशन का इस्तेमाल करो, ठीक है। वैसे ट्रांजिशन भी एनिमेशन ही बनाता है एक तरह से, बस ट्रांजिशन प्रॉपर्टी अलग है, एनिमेशन अलग है। I hope ये चीज़ क्लियर हो गई है आप लोगों को। फिर इसके बाद यहाँ पर एनिमेशन नेम हमने देख लिया, आइट्रेशन काउंट देख लिया, Animation Direction बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी आप लोग इसको ऑल्टरनेट या ऑल्टरनेट रिवर्स भी कर सकते हो। अब ये क्या है मैं आपको बताता हूँ। अगर मान लो मैंने इसको कर दिया Animation Direction को रिवर्स, ठीक है, मान लो मैं इसको रिवर्स कर देता हूँ, मैं इसको ज़रा एक सेकंड कर देता हूँ, वरना ग्यारह सेकंड के बाद हमारा एनिमेशन स्टार्ट होगा, जो कि मैं नहीं चाहता। अभी देखो मैंने इसको रिवर्स किया तो ये उल्टे से स्टार्ट होगा, देख रहे हो उल्टे से स्टार्ट हो रहा है ये। और अगर मैं इसको कर दूँ, मान लो मैं इसको अल्टरनेट रिवर्स कर दूँ तो क्या होगा, तो ये देखो एक बार ऐसे जाएगा, एक बार ऐसे आएगा, और इसका काफ़ी यूज़ होता है। देखो एक बार ऐसे गया, एक बार ऐसे आया, ठीक है। आप देखो, और ये टाइमिंग फंक्शन को ओबे कर रहा है इसलिए ऐसे जा रहा है। देख रहे हो आप लोग, अगर मैं इसको लीनियर कर दूँ ना टाइमिंग फंक्शन को, तो ये बिल्कुल सीधा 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 आपको जाता हुआ दिखेगा, ठीक है।
ऐसा कई बार होता है हमें इस तरह के एनिमेशन बनाने की ज़रूरत पड़ जाती है। अगर आप लोगों को फिजिक्स वगैरह आती होगी तो आपने सिंपल हार्मोनिक मोशन का नाम सुना होगा। तो सिंपल हार्मोनिक मोशन वगैरह के अगर मुझे एनिमेशन बनाने तो मैं ऐसा कर सकता हूँ। और मैथमेटिक्स डायरेक्टली रिलेट होती है इससे, यानी कि आप एग्जैक्ट फंक्शन लिख सकते हो जो कि सिंपल हार्मोनिक मोशन करता हुआ एक ब्लॉक को दिखा दे, ठीक है। खैर वो सब चीज़ों में मैं नहीं जाना चाहता अभी, बट जस्ट आपको बता रहा हूँ कि फिजिक्स के काफ़ी अच्छे सिमुलेशंस आप लोग बना सकते हो सिर्फ सी एस एस का इस्तेमाल करके। आप लोग बढ़िया बढ़िया इंट्रोज बना सकते हो अपने वीडियोस के लिए सिर्फ सी एस एस का इस्तेमाल करके। ज़रा सोचो इस बारे में, ठीक है। आप बना सकते हो, आप कोड लिखकर चीज़ें कर सकते हो। सो I hope कि आप लोगों को समझ में आ रही है सब चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ आपको। इसके बाद आता है Animation Play State. मैं इसको ज़रा कमेंट आउट कर देता हूँ और मैं इनफाइनाइट को रहने देता हूँ, बाकी सब मैं रहने देता हूँ। इसके बाद क्या आता है Animation Play State. क्या है Animation Play State? देखो इसकी अगर वैल्यूज़ की बात करूँ तो आप देखो Animation Play State में आपकी वैल्यूज़ आती हैं, पॉज्ड आता है, रनिंग आता है। आप अगर इसको पॉज करना चाहते हो तो आप पॉज कर सकते हो। आइडियली हम JavaScript का प्रयोग करके पॉज करते हैं अपने एनिमेशंस को जब जब हमें ज़रूरत पड़ती है। तो देखो अभी मैंने इसको पॉज कर दिया, ठीक है, एनिमेशन को। तो देखो आप एक चीज़ देखना है यहाँ पर कि जब मैं इसको Animation Play State को रनिंग कर दूँ, ठीक है, और मैं जैसे ही पॉज करूँगा, जहाँ पर पॉज करूँगा ना, पॉज करूँगा वहीं रुक जाएगा। देखो वहीं रुक गया, ठीक है। जैसे इसको हटाऊंगा ये चलना शुरू हो जाएगा वहीं से। तो आप चाहते हो कि वहीं पर रुक जाए और वहीं से चलना चालू हो जाए चीज़ें, तो आप एनिमेशन को पॉज वगैरह कर सकते हो। ट्रांजिशन में ये सब करना मुश्किल हो जाता है, जब जो सारी चीज़ें आप एनिमेशन की प्रॉपर्टीज से मिल के कर सकते हो, ट्रांजिशन में वो बहुत मुश्किल हो जाता है। बस यही चीज़ है। अब आपको पता है कि हम सब लोग आलसी हैं, ठीक है, और हम लोग ऐसे लोग हैं जो कि लॉरेम 45 लिखते हैं, 49 लिखते भी नहीं है, ठीक है, 4 और 5 आसपास होता है इसलिए लिखते हैं। तो हम जैसे लोगों के लिए बना है एनिमेशन का Shorthand कि यार एक ही प्रॉपर्टी में सब चीज़ें आप, अ, सेट कर दो, ठीक है। अब मैंने एक चीज़ सुनी है, अ, बहुत सारे कॉलेजेस में अनफॉर्चुनेटली ये सब चीज़ें होती हैं कि यार आपसे पूछा जाता है कि भाई एनिमेशन में ये सब याद करो कि भाई जो एनिमेशन Shorthand है उसमें क्या-क्या होता है। अगर मैं यहाँ पर एनिमेशन ऐसे लिखूँ, देखो एक Shorthand देता है आपको वी एस कोड, लोग इसको याद करने को बोलते हैं। I am strongly against learning and memorising. मैं आपसे कहता हूँ कि यार आप इस्तेमाल करो वी एस कोड का। भाई बता तो रहा है वी एस कोड, यहाँ नेम डाल दो, यहाँ ड्यूरेशन डाल दो, यहाँ Timing Function डाल दो, यहाँ डिले डाल दो, यहाँ आइट्रेशन काउंट डाल दो, या डायरेक्शन डाल दो, या फिल मोड डाल दो। अब Animation फिल मोड के बारे में भी आप लोगों को क्विकली बताऊंगा मैं, बट ये सारी चीज़ें आप फिल करके सिर्फ एक प्रॉपर्टी में सब चीज़ें कर सकते हो। तो जैसे अगर मान लो मैं यहाँ पर डाल दूँ हैरी का एनिमेशन, ठीक है, हैरी का एनिमेशन, ठीक है, ड्यूरेशन में मैं डाल दूँ मान लो 1 सेकेंड, ठीक है, Timing Function में डाल दूँ मैं मान लो ईज इन आउट, ठीक है, और डिले में डाल दूँ मैं 2 सेकेंड्स, और, अ, इसको मैं 3 सेकेंड्स कर देता हूँ ताकि 3 सेकेंड तक चले एनिमेशन। आइट्रेशन काउंट में मैं डाल देता हूँ इनफाइनाइट, ठीक है, इनफाइनाइट। डायरेक्शन में डाल देता हूँ मैं मान लो रिवर्स, ठीक है, मैं डाल देता हूँ रिवर्स, या फिर मैं डायरेक्शन का इस्तेमाल ही नहीं करना चाहता और कोई प्रॉपर्टी इस्तेमाल ही नहीं करना चाहता, मैं उसको खाली छोड़ सकता हूँ, ठीक है। तो आप लोग को मैं दिखाता हूँ अभी, अ, रीलोड करके, यहाँ पर हैरी का एनिमेशन is not defined. तो देखो अगर आपने एनिमेशन का नाम गलत लिखा है तो ये आपको बता देगा, ठीक है। तो मैंने के को कैपिटल नहीं किया एक्चुअली, और अब मेरा एनिमेशन चल पड़ेगा। आप लोग देखो कि मेरा एनिमेशन देखो चल पड़ा है और ये सारी चीज़ें अप्लाई हो रही हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये देखो सब कुछ अप्लाई हो रहा है। अब मान लो मैं ये चाहता हूँ कि भाई मैं ये यहाँ पर जो Animation Delay है, मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर एनिमेशन का जो Shorthand है ना उसको कमेंट आउट करके ऊपर रख लेता हूँ। पहले नेम आया, फिर ड्यूरेशन आया, फिर Timing Function आया, फिर डिले आया। मान लो मैं डिले देना ही नहीं चाहता हूँ, मैं डिले को हटाना चाहता हूँ, तब भी काम करेगा क्या ये? हाँ बिल्कुल, तब भी ये प्रॉपर्टी काम करेगी। आप देख सकते हो कि अगर मैंने एक प्रॉपर्टी मिस भी कर दी ना बीच में से, तो automatically it's smart enough to pick all these properties, ठीक है। I hope कि समझ में आ रहा है आप लोगों को। अब एक चीज़ जो कि मैंने नहीं बताई आप लोगों को वो है animation fill mode. Let's talk about it. अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो एनिमेशन रिपीट है उसको वन कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पर जो आइट्रेशन काउंट है हमारा उसको वन कर दूंगा, यानी कि सिर्फ एक बार मेरा एनिमेशन चलेगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो कि ये एनिमेशन सिर्फ एक बार चलेगा। और मैं क्या करूँगा कि इसको फ्रॉम, इसका मैं बैकग्राउंड कलर कर दूंगा let us से रेड, और मैं इसका बैकग्राउंड कलर फाइनली क्या कर दूंगा बॉक्स का फ्रॉम रेड, मैं यहाँ से हटा देता हूँ background colour, from red to background colour मान लो मैं येलो करता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर जो मेरा एनिमेशन फिल मोड है उसको खाली छोड़ दूँ, यानी कि नन रखूँ, बाय डिफॉल्ट नन होता ही है, तो क्या होगा कि ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, देखो मेरा, मेरा बॉक्स यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, रेड हुआ, फिर यहाँ पर ये आ गया येलो हो गया, और फिर बाय डिफॉल्ट जैसा था वैसा हो गया, यानी कि इसमें कोई बैकग्राउंड था ही नहीं, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अगर मैं इसको फॉरवर्ड कर दूँ, फॉरवर्ड्स, तो क्या होगा कि ये देखो ये आगे बढ़ेगा एंड ये यहीं पर रह जाएगा, यानी कि जो इसकी फाइनल प्रॉपर्टी होगी वो रिटेन करेगा। पहले नहीं कर रहा था रिटेन, पहले क्या हो रहा था, एनिमेशन चल रहा था और वापस से वैसे ही हो जा रहा था जैसे चीज़ें थी, यानी कि एनिमेशन चला और फिर ये भूल गया एनिमेशन था भी, यानी कि जैसे इसकी प्रॉपर्टी जो लगी हुई थी वो वो प्रॉपर्टीज इसने रिटेन करी। अगर मैं इसको बैकवर्ड्स कर दूँ, मैं इसको अगर बैकवर्ड्स कर दूँ तब आप देखना क्या होगा, तब एक बड़ी विचित्र सी चीज़ होगी। तो ये देखो ये यहाँ पर आया और बैकवर्ड जैसे ही मैंने इसको किया, इसने जो हमारी इनिशियल स्टाइल से उसको रिटेन कर लिया। अब देखना मैं यहाँ पर Animation Delay को थ्री सेकंड्स करूंगा, तो जैसे ही मैं Animation Delay को थ्री सेकंड्स करूंगा तो जब तक Animation Delay, डिले लगा हुआ है तब तक पहले की फ्रेम की प्रॉपर्टीज में आ जाएगी, फिर वापस से जैसे परिस्थिति थी वैसे ही ये हो जाएगा, ठीक है। I hope कि आपको ये सब समझ में आ रहा है। और टू बी वेरी ऑनेस्ट ये प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होती है अगर मैं आप लोगों को बताऊँ तो, बट अगर मैं इसमें एनिमेशन प्रॉपर्टी हटा के लगाऊँ तब आप लोग देखो कि तीन सेकंड के बाद ये एनिमेशन लग गया। आप देखो ये यहाँ पर आया और फिर फाइनली इसने क्या किया कि जो थी परिस्थिति वो इसने वा-, वापस से कर दी। अब मैं एनिमेशन हटा के लगाऊंगा तो देखना तीन सेकंड के बाद ये रेड हो जाएगा। ये देखो रेड हुआ और ये चलना शुरू हो गया, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको बैकवर्ड्स कर दूं यहाँ पर, तब आप लोग देखना कि जो पहला की फ्रेम था उसकी प्रॉपर्टी इसने रिटेन करी और पहला की फ्रेम यहाँ पर है फ्रॉम में जो मैंने डाला है, और उसके बाद इसने क्या किया, इसको चलाना स्टार्ट कर दिया, और फिर इसके बाद इसने क्या किया, इसको चलाना स्टार्ट कर दिया एंड फाइनली जो परिस्थिति थी वैसे ही हो गई। तो मैं हटा के लगाऊं इसको तो इमीडिएटली रेड हो जाएगा, ये Animation Delay के ड्यूरिंग भी ये रेड हो जाएगा और उसके बाद ये चल पड़ेगा। तो ये होता है हमारे पास एनिमेशन फिल मोड। अगेन बहुत कम इस्तेमाल होता है but you should know what it is, ठीक है। तो फॉरवर्ड्स और बैकवर्ड्स आप लोग यूज़ कर सकते हो, बट आप इनमें से जो मनचाहे प्रॉपर्टीज़ का इस्तेमाल करके एनिमेशंस लगा सकते हो। एक चीज़ और आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो CSS Animations होते हैं वो आप मल्टीपल बना सकते हो। मान लो मैं यहाँ पर हैरी टू करके एक एनिमेशन बनाता हूँ और मैं कहता हूँ यार कि इस बार मैं फ्रॉम एंड टू नहीं बताऊँगा, इस बार मैं बताऊंगा कि भाई जब ज़ीरो परसेंट एनिमेशन है तब क्या करना है, फिर जब वन परसेंट हो जाए तब क्या करना है, इस तरह से बताना चाहता हूँ। मान लो मैं बताना चाहता हूँ zero, twenty percent, fifty percent, eighty percent और हंड्रेड परसेंट, ठीक है।
ये मैं करना चाहता हूँ मान लो, और मैं चाहता हूँ कि भाई ये ट्रांसफॉर्म जो हो इसका वो हो ट्रांसलेट, या फिर मैं एक काम करता हूँ इस बार रोटेट लगाता हूँ इसमें, रोटेट, और मैं कहूँगा 300 डिग्री, नहीं 300 नहीं 100 डिग्री, ठीक है। और फिर इसके बाद मैं चाहता हूँ कि 20% पर ये हो जाए 200, और फिर इसके बाद मैं चाहूँगा कि 50% पर ये हो जाए हमारा 220, और 80% पर ये कितना हो जाए, मान लो 500, और 500 ज़्यादा हो गया 300, और फिर 310, ठीक है। मान लो मैं कुछ ऐसा करना चाहता हूँ, और यहाँ पर मैं कर दूंगा रोटेट 310 डिग्री, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ Multiple Animations किस तरह से लगा सकते हैं। अगर आप लोग Multiple Animations लगाना चाहते हो तो आप लोग कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ का इस्तेमाल किया हुआ है, और मैंने यहाँ पर मेरा पहला एनिमेशन डाला, फिर इसके बाद इसकी ड्यूरेशन डाली, फिर टाइमिंग फंक्शन डाला, फिर डिले डाला, फिर आइट्रेशन काउंट डाला। सेम मैंने दूसरे एनिमेशन के साथ भी किया। मेरा पहले एनिमेशन जो कि सिर्फ बैकग्राउंड कलर को चेंज करता है वो है, और मेरा दूसरा एनिमेशन जो ट्रांसफॉर्म को चेंज करता है from 0% all the way till 100% वो है। लेट्स सी कि ये कैसा दिखता है। मैं रीलोड करूंगा तो देखो दोनों एनिमेशन चलेंगे 3 सेकंड के डिले के बाद। जैसे ही 3 सेकंड पूरे हुए रोटेट भी हो रहा है, कलर भी चेंज हो रहा है, और ये इन टाइमिंग्स के हिसाब से काम कर रहा है और इन फंक्शंस के हिसाब से अपने अपने काम कर रहे हैं। हमेशा आप एक एनिमेशन का इस्तेमाल करके मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ को एनिमेट कर सकते हो, बट अगेन अगर आप Multiple Animations लगाना चाहते हो फॉर सम रीजन, लेट से आपके पास बने रखे हैं ऑलरेडी एनिमेशंस, तब आप इस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कर सकते हो। सो ये था CSS के Animations के बारे में। अब आप लोग Multiple Animations लगाकर बहुत क्रिएटिव काम कर सकते हो, ये मैं आप लोग को बता दूं पहले ही। और आप लोगों की इमेजिनेशन जो है वो आप लोगों को बहुत आगे तक पहुंचा सकती है। CSS Animations की जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो एंडलेस हैं, और हम लोग प्रोजेक्ट्स के थ्रू उसको देखने वाले हैं। आप लोग इस Sigma Web Development सीरीज़ की जो Playlist है उसको एक्सेस ज़रूर कर लेना, और Source Code सारा अपडेट होता जा रहा है टाइम टू टाइम, तो आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video, and I will see you next time.